Hello my dear students, welcome back to the Treasure of Knowledge. तो आज की इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ English Grammar का प्रैक्टिस सेट। तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा और आप भी हमारे साथ में प्रैक्टिस करते जाइएगा, क्योंकि जो English Grammar के क्वेश्चंस आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ ये सभी क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और आपके आने वाले एग्जाम में इनके आने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा हैं, इसलिए हर एक क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये हमारा सेक्शन सी ग्रामर का पोर्शन, जिसके आज हम फिलअप्स को समझेंगे। ये हमारा question number first, I have seen blank space places of historical importance in this city. Option हमारे सामने ए इन द और या फिर नो आर्टिकल्स। आपको जल्दी से गेस करना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। I have seen blank space places of historical importance in this city. अब देखिए यहाँ पे वर्ड आपको प्लूरल देखने को मिलेगा, places of historical importance in this city. तो जब वर्ड प्लूरल है तो आपको यहाँ पे दा का यूज़ करना है। जी हाँ, I have seen the places of historical importance in this city और राइट आंसर यहाँ पे दा होगा, ए और एन बिल्कुल भी नहीं आएगा क्योंकि ये जो वर्ड है ये प्लूरल है, तो प्लूरल वर्ड के पहले दा आ जाता है। ए और एन का यूज़ होता है सिंगुलर नाउन के बिफोर। किसके बिफोर? सिंगुलर नाउन के बिफोर। इसलिए I have seen the places, I have seen the places, तो द यहाँ पे राइट आंसर होगा। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। The boy blank space the bird, catch catches catch. जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। बच्चों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा catches, C A T C H E S, catches, ये इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, क्योंकि वर्ड यहाँ पे ये जो सब्जेक्ट है ये सिंगुलर है, द बॉय सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ वर्ड में S E S I S का यूज होता है, तो राइट आंसर हमारा कैचेस होगा, the boy catches the bird. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। Knowledge is a dangerous thing. इस क्वेश्चन को देखते ही साथ आप अ लिटिल लगा देना और ये आपके एग्जाम में आने के इसके 99.9 चांसेस हैं इस क्वेश्चन के एग्जाम में आने के। A little knowledge is a dangerous thing, थोड़ा बहुत ज्ञान खतरनाक होता है। राइट आंसर यहाँ पे अ लिटिल आता है। ठीक है, लिटिल और फ्यू बिल्कुल नहीं आएगा। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। I think it blank space rain today. Option है हमारे सामने मे, मस्ट या कांट। अब देखिए स्टूडेंट यहाँ पे पॉसिबिलिटी बताई जा रही है और पॉसिबिलिटी के लिए हम मे का यूज़ करते हैं। तो I think it may rain today, I think it may rain today, मुझे लगता है कि आज बारिश हो सकती है, यानी कि शायद आज बारिश हो। तो पॉसिबिलिटी के लिए हम मे का यूज़ करते हैं। ठीक है, राइट आंसर यहाँ पे मे है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। ये रहा आपका question number fifth. There are precious books in the library, much any some.
प्रेशियस बुक्स, बुक्स यहाँ पे प्लूरल काउंटेबल नाउन है तो मच तो बिल्कुल भी नहीं आएगा। सेंटेंस हमारा अफर्मेटिव है इसलिए एनी भी नहीं आएगा, एनी का यूज नेगेटिव और इंटेरोगेटिव सेंटेंस में होता है। अब बचता है हमारा सम जो कि करेक्ट आंसर है, तो राइट आंसर हमारा सम है। There are some precious books in the library, यहाँ पे आपको सम लगा देना है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ। माय ब्रदर इज इंजीनियर, ये आपका ऑप्शन है ए इन द आर्टिकल। अब देखिए इंजीनियर जो कि आपको एक वाउल साउंड मिल रहा है। अब वाउल क्या क्या होते हैं, देखो ए ई आई ओ यू, तो किसी भी वर्ड के बिफोर आने वाले फर्स्ट लेटर का साउंड अगर वाउल है तो हम लगाते हैं वहाँ पे एन। इसके अलावा कोई कंसोनेंट साउंड होता है तो हम ए का यूज़ करते हैं। तो ओवरऑल हमारा जो राइट आंसर होगा वो होगा an. My brother is an engineer, vowel sound है नहीं। Did you buy sugar from the shop? Question number 7। बच्चों देखो ये सेंटेंस है हमारा इंटेरोगेटिव और इंटेरोगेटिव सेंटेंस में एनी का यूज़ होता है तो यहाँ पे आप एनी लगाएंगे। Did you buy any sugar from the shop. अब ये नहीं देखना है कि शुगर काउंटेबल नाउन है या अनकाउंटेबल नाउन, काउंटेबल हो या अनकाउंटेबल हो, सेंटेंस नेगेटिव है या इंटेरोगेटिव है तो एनी आता है। सेंटेंस ये वाला इंटेरोगेटिव है इस वजह से एनी आएगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि शुगर है इस वजह से एनी आ रहा है, नहीं, सेंटेंस इंटेरोगेटिव है तो आ रहा है हमारा एनी। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ। I don't like of these mobiles, तो यहाँ पे आइदर का यूज़ करना है क्योंकि देखो सेंटेंस ऑलरेडी निगेटिव है और जब निगेटिव है तो फिर नाइदर नहीं आएगा, नाइदर आता है तो फिर नॉट नहीं आता है क्योंकि नाइदर में नॉट इंक्लूडेड होता है। I don't like either of these mobiles, मैं इन दोनों ही मोबाइल में से किसी को भी पसंद नहीं करता हूँ। You stop smoking, advice दी जा रही है, शुड का यूज़ करेंगे। You should stop smoking. So guys advice देने के लिए शुड का यूज़ किया जाता है। You should stop smoking, ठीक है, you should stop smoking. Move करते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की तरफ। ये रहा question number 10, we are going a match today. Infinitive है तो आपको टू का यूज़ करना होगा। ये मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे टू, ये टू और प्ले यहाँ पे लिखा हुआ है तो राइट आंसर हमारा होगा टू प्ले, टू आएगा क्योंकि ऑलरेडी एक वर्ब आ चुकी है गोइंग। जब गोइंग आ गई है तो फिर आपको टू का यूज़ करना होता है। टू प्लस वी वन आता है तो टू प्ले आएगा। देखो इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए ला रहा हूँ, एक लाइक तो बनता है। आप लोग के व्यूज़ जितने आते हैं उसके 50% भी लाइक नहीं आते हैं। पता नहीं आप क्या समझते हैं कि लाइक करने से आपके पैसे कट जाएंगे, बैलेंस डिडक्ट हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। हमारा थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बढ़ता है कि हाँ भाई आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो आप लाइक कर रहे हो। आपके कमेंट्स भी आते हैं, आपके व्यूज़ भी आते हैं, लेकिन लाइक्स नहीं आते हैं। लाइक से ज़्यादा कुछ नहीं होता है, बस थोड़ा सा एक मोटिवेशन मिलता है। तो आप लाइक करने में कंजूसी मत करा करो यार, लाइक तो कर दो। इस वीडियो को अभी लाइक करो, अभी लाइक करो और अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी करना, लेकिन पहले देख लो, अभी मत करो शेयर, शेयर बाद में करना, लेकिन लाइक अभी कर लो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ। ये रहा, my friend lives New Delhi.
अब देखो भाई, ये जो न्यू दिल्ली है ये एक सिटी है, इंडिया की <clears throat> कैपिटल भी है, तो किसी भी सिटी के नेम के बिफोर हम इनका यूज़ करते हैं तो इन लगा दीजिए। My friend lives in New Delhi, in right answer है। क्वेश्चन नंबर 12 काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Work hard lest you fail. Lest आ रहा है तो बेटा लेस्ट के साथ शुड आता है, इसको आप नोट कर लीजिए। जो पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ ये भी वही 99.9% चांसेस हैं, लेस्ट के साथ शुड आएगा और ये एग्जाम में आने के चांसेस हैं, ठीक है। लेस्ट के साथ शुड आता है इसलिए शुड लगा दीजिए। ये वाला भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, 30 नंबर का। Ram prefers milk tea, prefer के साथ टू का यूज़ होता है तो टू लगाइए, यहाँ पे राइट आंसर टू आएगा, टू प्रेफर के साथ टू आता है, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नीचे वाला भी इंपॉर्टेंट है, मिस्टर डेविड इज़ यूरोपियन, ए आएगा क्योंकि यूरोपियन में या का साउंड है, कंसोनेंट साउंड है, ए आएगा। Question number 15, I have friends, friends plural countable noun है, मैनी लगा दीजिए। रामायण के पहले दा आएगा, सभी को पता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 17, my grandmother is hard, hard के साथ ऑफ आता है तो ऑफ लगाइए। गॉड, ये वाला क्वेश्चन नंबर 18 है, तो गॉड ब्लेस यू, यहाँ पे किसी के लिए प्रेयर या ब्लेसिंग्स के लिए हम मे का यूज़ करते हैं तो मे यूज़ कीजिए, may God bless you with a daughter. Question number 19, the building has down, present perfect का सेंटेंस, तो प्रेजेंट परफेक्ट में हम वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ करते हैं, फॉलन आएगा, वही 3। क्वेश्चन नंबर 20, ही डिस्ट्रीब्यूटेड स्वीट चिल्ड्रन, प्लूरल है, यहाँ पे आपको अमंग का यूज़ करना होगा, दो से ज़्यादा के लिए, मोर देन टू के लिए अमंग का यूज़ किया जाता है। ही डिस्ट्रीब्यूटेड स्वीट्स अमंग चिल्ड्रन, ठीक है। फिलहाल मैंने आपको अभी ओनली 20 क्वेश्चंस कवर कराए हैं, इसके नेक्स्ट पार्ट में बाकी के क्वेश्चन हम कवर करेंगे। मेरे पास बहुत ज़्यादा कलेक्शन है आपकी English Grammar का, और जो ग्रामर आपको यहाँ पे सिखाई जा रही है ये आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हर एक क्वेश्चन अपने आप में इंपॉर्टेंट है, इसलिए इन क्वेश्चन को आप नोट कीजिएगा और इसकी प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ये आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। आई होप स्टूडेंट्स ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और अपने सभी फ्रेंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। आपका सपोर्ट चाहिए, इसी तरह से आप सपोर्ट करते रहेंगे, हम आपके एग्जाम तक अच्छे से अच्छी वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.